हेलो दोस्तो, वेलकम टू मा यूट्यूब चैनल, मेरा नाम है दिनेश और आप देख रही हैं, स्टड़ी आइज यूट्यूब चैनल, तो दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करने वाली हैं, CSIR, UGC, NET की तरफ से निकालीगी, नोटिफिकेशन के बारे में, Department of Fire Education की वाज करें, वीडियो इंपोर्टन लगता है, तो अपने फ्रेंट्स के साथ भी शेयर करें, पहली बार हमारे चैनल पर विज़र कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ऐसी ही इन्फरमेटिव वीडियो के लिए, और ऐसी ही इन्फरमेटिव वीडियो आपको डेली नोटिस की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह CSIR, UGC NET का निकाला गया ओफिशल नोटिस है, नेशनल टेस्टिंग एजनसी के द्वारा इसका एक्जाम जोब हो करवाया जाएगा, बाकी यह सारा आपको यहाँ पर जोब इंडेक्स दिया गया है, मैं आपको यहाँ डेटेल में इसके लिए बताऊंगा कि यहाँ पर कब से कब तक आपका एक्जाम रहेगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके लिए online registration जो रहेगी, joint CSIR, UGC NET 2024 के लिए, वो 152024 से लेकर 252024 तक रहने वाली है, तो आप 1 मई से form को apply कर सकते हैं, last year जो आपकी इसमें UGC NET के लिए, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जनल के लिए 1150 रुपीज रहेगी, OVC, NCL, उसके लावा यहाँ पर जनल EWS के लिए 600 रुपीज रहेगी, and SCSTPWD candidates, third generals के लिए यहाँ पर जो बो 325 रुपीज फीस जो बो रहेगी, इसको आप जो बो अपने debit card, credit card, UPI, internet banking, उसके लावा जो SVI and ICIC payment gateway के दुरारा भी यहाँ पर जो बो payment कर सकते हैं, इसके लावा बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पर joint जो CSIR, UGC NET का टेस्ट रहेगा, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो आपका city information से ले पर रहेगा, वो announce कर दिए चाएगा, आपको website के रहेगा, MCQ आपका objective type paper रहेगा, 180 minutes का आपको time यहाँ पर दिये चाएगा, date of examination आपकी यहाँ पर देख सकते हैं, 25th, 26th and 27th June 2024 को आपकी रहेगी, इसका आप screenshot ले सकते हैं, इसके लावा बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे जो timing रहेगी, वो NTA के दौरा आपको announce कर दी सकते हैं, बाकी website का link आपको मैं description में डाल दूँगा, बहां से आप directly जो वो form को apply कर पाएंगे, तो अपना जो आपको application form submit करना है, वो उनकी official website पर जाकर करना है, NTA की website पर जाकर, csirnet.nta.ac.in पर जाकर आप अपना form भी इसमें apply कर सकते हैं, इसके लावा बात करें, यहाँ तो कौन-कौन से candidate इस form को apply कर सकते हैं, कौन-कौन से candidate जो वो CSIR, UGC net का जो exam में वो दे सकते हैं, तो वो आप देख सकते हैं, अगर हम testing agency की बात करें, तो वो आप इसमें detail में पढ़ सकते हैं, बाकी इसमें जो eligible रहेंगे, वो JRI assistant professor, PhD admission वाले जो यहाँ पे इसके लिए जो वो eligible रहेंगे, qualifying candidate आप यहाँ पे देख सकते हैं, next बात करें, यहाँ पे तो जो about junior research fellow की बात करें, तो इसमें जो stipend आपको दिये चाहेगा, junior research fellow के लिए, वो आप देख सकते है, national eligibility test के दौरा आपका 37,000 पर मंत रहेगा, first two years के लिए, and additional आपको 20,000 पर मंत आपका दिये चा जो आप देख सकते हैं, 42,000 पर मंत आपका रहेगा, उसके लाबा यहाँ पे, UGC net के बात करें, national fellowship scheme, उसके लाबा, यहाँ पे सभी schemes के बारे मों, आप यहाँ पे detail में पढ़ सकते हैं, eligibility criteria के बात करें, UGC net के लिए, तो इसमें जो eligibility criteria रहेगा, वो आप यहाँ पे देख सक पाएंगे, जब भी आपने यहाँ पे, जो अगर degree कर रकी है, master degree आपके पास में है, तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं, इसके लाबा, आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर हम बात करें, यहाँ पे जो भी category, यहाँ पे belonging category, third gender वाले रहेंगे, उसके लिए relaxation भी आपको इसमे आपके पास रहेगा, इसमें अगर आपके पास में है, तो यह भी candidates में apply कर सकते हैं, तो यह थो था, यहाँ पे जो वो four years and eight semester की, जो आपके यहाँ पे eight semester की जो degree है, program schedule, वो 75% marks के साथ में, इसमें जो वो form जो apply कर सकते हैं, उसके लिए भी link आपको description में मिल चाहेगा, बाकी age limit की बात करें, तो इसमें 30 से जादा आपकी age जो वो नहीं होनी चाहिए, तभी आप GRF के लिए form जो वो apply कर सकते हैं, assistant professor के लिए CSIR, UGC net का जो assistant professor का रहेगा, इसके लिए कोई age limit नहीं रखी गई है, and PhD admissions के लिए भी इसमें भी age आपकी नहीं रहेगी, declaration आपको यहाँ पे pattern की बात करें, तो आपका जो pattern रहेगा question paper का, वो chemical science में आपके यहाँ पे 20 questions रहेंगे, जिसमें से question आपको जो attempt करने पड़ेंगे, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, number question attempts के 15 रहेंगे, marks आपका 2 रहेगा, and यहाँ पे 0.5 marks आपका का गाठा जाएगा, part B में 40 questions रहेंगे, part atmospheric, ocean, and यहाँ पे planetary science के लिए, तो इसमें 702 code रहेगा, इसमें 701 रहेगा, इसमें part A, part B, part C रहेगा, total आपको दिया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, life science के लिए part A, part B, part C रहेगा, वो आप कर सकते हैं, mathematical science के लिए भी आपको दिया गया है, and physical science के लिए part A, part B, part C, total questions आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो यह सारी चीज़े आपको दी गए हैं, बाकि आप यहाँ पे detail में पढ़ सकते हैं, अगर आपको कुछ यहाँ पे पूछना हो, तो आप comment करके पूछ सकते हैं, medium of examination, Hindi and English आपका रहेगा, marking जो आपकी रहेगी, वो भी आपको मिन बता दी ह पॉइंट यहाँ पे आप 3.2 का चेक कर सकते हैं, वो रैफर आपको दिया गया है, subject of test की बात करें, तो chemical sciences, earth, atmospheric, ocean and planetary science का रहेगा, life science का रहेगा, mathematical science का रहेगा, and यहाँ पे physical science का भी रहेगा, syllabus आपको इनकी official website पर मिल चाहेगा, वहाँ से आप download कर सकते हैं, and अगर हम बात करें, facility for PWD candidates के लिए, वो आप detail में पढ़ सकते हैं, जो main main चीज़े हैं, वो आपके साथ में यहाँ पे clear कर दी हैं, बाकि कुछ पूछना हो, आप comment कर सकते हैं, आप इनकी official website पर जाकर, जो form को यहाँ पे जोबो, डेली यहाँ पे notification मिलते रहेंगे इस channel पर तो आप इस channel को भी subscribe कर लें, उसके लाबा कोई important topics अगर आपके लिए रहेंगे, तो वो भी आपके साथ यहाँ पे जोबो share होते रहेंगे, आप channel पर जाकर विज़र कर सकते हैं, आई button पर भी विज़र कर सकते तब तक के लिए thank you, goodbye, take care